नमस्कार साथियों, बहुत बहुत करता हूं स्वागत आप सभी के अपने चैनल टेक स्टडी पे। आज 10 नवंबर है और आज से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रक्रिया शुरू हो रही है और मैं आशा करता हूं कि आप सभी अपने डॉक्यूमेंट के साथ भेजे गए कॉल लेटर पर जाने के लिए तैयार होंगे। और हो भी क्यों ना फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे थोड़ी पहले निकल जाना चाहिए क्योंकि आज 10 नवंबर है और आज यहाँ पे काउंटिंग भी होने वाली है, तो इसलिए रास्ते में आपको जाम का सामना करना पड़ सकता है, इसलिए आप सभी जो है पहले ही निकलने की कोशिश कीजिएगा। और बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जो दूर से बिलोंग करते हैं, उनका सेंटर जो है दूर होगा, जहाँ पे उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा 50 किलोमीटर 100 किलोमीटर होगा, तो उनको थोड़ी पहले निकलना होगा। बहुत मेरे साथी तो यहाँ पे निकल भी चुके होंगे। और यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ अपडेट कर देना चाहता हूँ, उसके पहले अगर आपने कॉल लेटर जो है डाउनलोड नहीं किया है तो आप कर लीजिएगा, उसका PRINT-OUT जरूर रख लीजिएगा क्योंकि इसमें मेंशन नहीं किया गया था लेकिन यह जरूरी है। और आज की न्यूज़ आई है, इसी से संबंधित मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ, तो आप इस न्यूज़ को भी देख लीजिएगा, आपके लिए बेनिफिट होने वाली है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप अभी तक इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो मिलता रहे। चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, जो भी डॉक्यूमेंट आपके पास है उतनी लेके जाइए, आपको ज़्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो पहले इस न्यूज़ को देखते हैं, फिर मैं आगे आपके साथ कुछ बातें करूंगा। यहाँ पे बीएड में नामांकन को भेजे गए कॉल लेटर। अब यहाँ पे देखेंगे ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय ने बीएड में नामांकन के लिए सोलह हजार पाँच सौ छियासी सीईटी बीएड दो हज़ार बीस पास छात्राओं को, माफ कीजिएगा, छात्र छात्राओं को कॉल लेटर भेजा है। अब यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि टोटल यहाँ पे सोलह हजार पाँच सौ छियासी यहाँ पे स्टूडेंट को ही कॉल लेटर भेजा गया है। अब संबंधित विश्वविद्यालय में काउंसलिंग के बाद इन छात्रों का नामांकन आवंटित कॉलेजों में होगा। मालूम हो कि विश्वविद्यालय ने छात्रों को आवंटित कॉलेज की सूची पूर्व में ही जारी की थी। इसमें कुल तैंतीस हजार आठ सौ संतानवे छात्रों के लिए कॉलेज का आवंटन किया गया था। छात्रों को इसे स्वीकार करने या अगली काउंसलिंग में विकल्प बदलने का अवसर दिया गया था। छात्रों की मेधा आरक्षण नियमों के पालन और छात्रों के दिए गए विकल्प के आधार पर वह सूची जारी की गई थी। इसमें से सिर्फ सोलह हजार पाँच सौ छियासी छात्रों ने ही इसे कंफर्म किया है और यह एक बड़ी संख्या नहीं है। फ्रेंड्स, मैं आपको यहाँ पर फिर से क्लियर कर दूं, अगर आप सभी यहाँ पे परेशान हो रहे हैं कि आपको कॉलेज मिलेगा या नहीं मिलेगा तो आपको परेशान होने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जा रहे हैं, अगर आपको कॉलेज एकदम पसंद हो, आपके मन लाइक कॉलेज हो तो आप उसमें एडमिशन लीजिए, नहीं तो आप अपग्रेड का ऑप्शन चुन सकते हैं, या आपके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन आप सोच समझ के एडमिशन लीजिएगा जहां भी लीजिएगा। इसके आधार पर सात नवंबर को कंफर्म सूची जारी कर उन्हें कॉल लेटर भेज दिया गया है। इनमें से नौ हज़ार सात सौ नब्बे छात्रों के नए विकल्प पर आगे होने वाली काउंसलिंग में विचार किया जाएगा और अल्पसंख्यक कोटि के बीएड कॉलेजों में स्वीकृति सीटों की संख्या की सिर्फ 50 प्रतिशत सीटों पर नामांकन के लिए अनुशंसा की गई है। शेष 50 प्रतिशत स्टूडेंट जो है यहाँ पे कॉलेज अल्पसंख्यक कोटि के छात्रों से नामांकन करेंगे। और मालूम हो कि इस बार सीईटी बीएड 2020 की प्रवेश परीक्षा जो है ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी करा रही है। तो आगे फिर भी देख लेते हैं एक और।
अगर बात करें अपने जिलों की, मुजफ्फरपुर की बात करें तो यहाँ पर टोटल 1200 स्टूडेंट यहाँ पे पहुंचेंगे। और बीआरए बिहार विश्वविद्यालय के विभिन्न कॉलेजों में नामांकन की प्रक्रिया मंगलवार से शुरू हो जाएगी। पहले दिन 1200 छात्रों को काउंसलिंग के लिए बुलाया गया है। तमाम तरह के प्रमाण पत्रों की जांच के बाद आवंटित कॉलेजों में एडमिशन के लिए छात्रों को भेज दिया जाएगा। L N Mishra college of business management में विश्वविद्यालय ने काउंसलिंग सेंटर बनाया है। सुबह 10 बजे से काउंसलिंग में प्रमाण पत्रों की जांच शुरू हो जाएगी। और यहाँ पे बात करें काउंसलिंग के लिए शिक्षकों की अलग अलग टीम जो है यहाँ पे बनाई गई है। बीआर बिहार बीयू के पांच जिलों में उनसठ कॉलेजों के लिए बासठ सौ यहाँ पे छात्रों को पहले मेरिट लिस्ट नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी दरभंगा की ओर से जारी की गई थी। अब यहाँ पे बात करें पांच दिनों तक काउंसलिंग का समय रखा गया है। अलग अलग कॉलेजों के छात्रों को अलग अलग दिन बुलाया बुलाया गया है। काउंसलिंग जो है 10, 11, 12 नवंबर को होगी। इसके बाद 23 और 24 नवंबर को भी इसकी तिथि रखी गई है। इधर छात्रों का कहना है कि काउंसलिंग को लेकर किसी भी तरह मोबाइल मैसेज पर नहीं दिया गया था, जबकि ऑनलाइन फॉर्म भरते समय नंबर लिया गया था। और एक और परेशानी है स्टूडेंट के साथ कि यहाँ पे जो कास्ट मांगा जा रहा है S.D.O से मांगा जा रहा है। तो मैंने कल ही अपडेट आप लोगों को कर दिया था कि आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। मेरे दोस्तों, अगर आपके पास कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं है तो आप यहाँ पे परेशान बिल्कुल ना हो। आपके पास जितनी भी डॉक्यूमेंट है आप लेके जाइए, आपको वो टाइम जो है जरूर देंगे, ठीक है। इतना विश्वास रखिए, आपको टाइम मिलेगा। आपको बोलेंगे कि आप 10 दिन, 15 दिन, 20 दिन में आप डॉक्यूमेंट जो है सबमिट कर सकते हैं। आपसे एक टाइम मांगेंगे और आप जो है उस निर्धारित टाइम में आप बोलेंगे हाँ हम इतना दिन में दे देंगे, आपको वही टाइम दिया जाएगा, तो आपकी एडमिशन की प्रक्रिया वहाँ पे हो जाएगी। तो आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। जो भी डॉक्यूमेंट आपको मिला होगा उस पर क्या करना है आपको, उस जो भी डॉक्यूमेंट आपका होगा, मार्कशीट, एडमिट कार्ड जो भी है उसका फोटोकॉपी निकाल लेना है, दो दो कॉपी सबका, और उस पर अपना सिग्नेचर भी करना है, करके साथ में ले जाना है। और यहाँ पे आपको जो कॉल लेटर मिला था यूनिवर्सिटी की ओर से, जहाँ पे डॉक्यूमेंट के बारे में बताया गया था, उस पेज को भी आप PRINT-OUT कर लीजिएगा। यह भी आपके लिए जरूरी होने वाली है, क्योंकि आप अगर आप वहाँ पे जाते हैं तो आपको पता भी तो होना चाहिए ना, उनको दिखना भी तो चाहिए कि हाँ आपका सेंटर यहाँ पे पड़ा था डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। वहाँ पे मेंशन नहीं की गई है, लेकिन आप इसको निकाल के ले जाइएगा। बहुत से दोस्त मेरे निकाल लिए होंगे, लेकिन बहुत से दोस्त यहाँ पे नहीं निकाल पाए होंगे। तो मैं फिर से यहाँ पे बता दूँ कि आप जो है यहाँ पे PRINT-OUT इसका निकलवा लीजिएगा। आप जहाँ भी पहुंचे वहीं भी आप निकलवा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं जो जानकारी थी आप लोग के पास पहुंच गई होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ। धन्यवाद।